Hello everyone and welcome back to a new video of Study Hub. तो इस वीडियो में भी हम लोग एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का टॉपिक पढ़ेंगे जो कि एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। ओके, तो आप लोग अभी जो फिगर देख रहे हो स्क्रीन पे वो एक तितली है जिसका नाम है golden birdwing. ओके, क्या नाम है इसका? Golden birdwing. और आप लोगों को ये नाम याद रखना है क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन का आंसर यही होगा करंट अफेयर वाला। ठीक है, तो golden birdwing इसका नाम है। ये एक फीमेल है। ओके, इसका मेल फीमेल दोनों है, लेकिन हम लोगों को फीमेल के बारे में ज़्यादा जानना है। तो ये अभी न्यूज़ में क्यों आया है ये भी हम लोग पढ़ेंगे, करंट अफेयर के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, ये सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो ये जो golden birdwing तितली है इसे भारत का सबसे बड़ी तितली होने का तमगा मिला है। ओके, सबसे बड़ा और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यही है कि ये जो golden birdwing तितली है इसे भारत का सबसे बड़ा तितली होने का तमगा मिला है। ओके, तो हम लोग इसके बारे में अच्छे से पढ़ लेते हैं। ये देखिए आप लोग, golden birdwing जो है सो इंडिया का लार्जेस्ट butterfly अभी अभी अनाउंस किया है। ये लगभग 88 इयर्स के बाद बना है। ओके, 88 इयर्स के बाद बना है, यानी कि इससे पहले भी कोई butterfly होगा जो कि इंडिया का लार्जेस्ट इंडिया का लार्जेस्ट butterfly होगा, और अभी जा करके वो हट गया और अभी कौन हो गया? golden birdwing हो गया। ओके, तो इसके बारे में डिटेल से अगर हम लोग जानें तो हिमालय की golden birdwing तितली को अट्ठासी वर्षों के बाद जो है सो भारत की सबसे बड़ी तितली का तमगा दिया गया है। और ये कहाँ पे पाया गया है तो उत्तराखंड, उत्तराखंड राज्य है। ओके, उत्तराखंड के पिथौरागढ़। ओके, उत्तराखंड के कहाँ पे? उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में दीदी हाट कस्बे में। ओके, कहाँ पे? दीदी हाट कस्बे में जो है सो ये पाया गया है। इसका जो विंग स्पैन है, अब विंग स्पैन क्या होता है हम लोग उसको देख लेते हैं। ठीक है, विंग स्पैन क्या होता है? W I N G S P A N. Wing span क्या होता है? किसी भी पक्षी या फिर तितली कितना बड़ा है उसको कैसे मापते हैं हम लोग, तो विंग स्पैन के द्वारा मापते हैं। विंग स्पैन क्या होता है कि कोई भी पक्षी अपने पंखों को कितने दूर तक फैला सकता है। ओके, अपने पंखों को जो है सो कितने दूर तक फैला सकता है उसी को हम लोग बोलते हैं विंग स्पैन। तो इस तितली का जो विंग स्पैन है वो है 194 मिलीमीटर। ओके, कितना है? 194 मिलीमीटर। और इससे पहले जो था उसका था 190 मिलीमीटर। ओके, उसके बाद ये जो है, ये जो golden birdwing जिसका विंग स्पैन 194 मिलीमीटर है, ये एक फीमेल है, ये एक मादा तितली है। और जो यहाँ पे नर है, जो इसका मेल है, यही तितली का जो मेल है, इसका विंग स्पैन जो है वो 106 मिलीमीटर है सिर्फ।
ओके, तो यहाँ पर जो largest butterfly golden birdwing जो है वो मेल नहीं है, वो क्या है, फीमेल है। आप लोगों को ये पॉइंट भी याद रखना है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग डिटेल में देख ले तो यहाँ पर आप लोग को मैंने बता दिया कि हिमालयन butterfly जिसका नाम golden birdwing है, और आप लोग साइंटिफिक नाम भी इसका पढ़ लो, ठीक है। हालांकि साइंटिफिक नेम जो है सो एग्ज़ाम में करंट अफेयर के लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन golden birdwing आप लोग को याद रखना है। और मैं तो सजेस्ट करूँगा कि आप लोग साइंटिफिक नेम भी पढ़ लो एक बार, ओके। उसके बाद यहाँ पे इंडिया का लार्जेस्ट butterfly का तमगा मिल चुका है इसे आफ्टर 88 ईयर्स, आफ्टर 88 ईयर्स के बाद मिला है, ठीक है। तो हम लोग ये भी जानेंगे कि 88 ईयर्स के बाद क्यों मिला है। इससे पहले जो है, इससे पहले 1932 में एक ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर थे brigadier Evans, okay. Brigadier Evans के द्वारा एक स्पेसिमेन, एक स्पेसिमेन जो है सो रिकॉर्ड किया गया था और वही था इंडिया का लार्जेस्ट butterfly उस समय, ठीक है। तो 1932 से अभी तक इंडिया का जो है लार्जेस्ट butterfly जो था वो किसके द्वारा ढूंढा गया था, ब्रिगेडियर इवांस के द्वारा, जो कि एक ब्रिटिश आर्मी के ऑफिसर थे, ठीक है। अब हम लोग इसका की पॉइंट्स देख लेते हैं, इसका डिस्कवरी वगैरह, कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह हम लोग देख लेते हैं। तो डिस्कवरी मैंने आप लोगों को बता दिया है कि जो फीमेल है, जो मादा है इसका, इस तितली का, वो दीदी हाट यानी कि उत्तराखंड में पाया गया है, ठीक है। उत्तराखंड में एक ज़िला है पिथौरागढ़ ज़िला, उसमें एक कस्बा है दीदी हाट, वहाँ पर जो है सो फीमेल पाया गया है। और जबकि मेल जो है वो वांखर butterfly म्यूजियम जो कि शिलोंग मेघालय में है, ओके। तो आप लोगों को मेल और फीमेल याद रखना है, तो आप लोग को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट याद रखना फीमेल है, जो कि कहाँ से पाया गया है, दीदी हाट इन उत्तराखंड। और अगर आप लोगों को मेल भी याद रखना है तो वांखर butterfly म्यूजियम शिलोंग मेघालय में, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स इसके बारे में देख लेते हैं। तो मैंने आप लोग को बता दिया कि इसका विंग स्पैन जो है one nine, one ninety four millimetre है, ठीक है। आप लोगों को बस एक ही चीज़ इसका यही याद रखना है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसका विंग स्पैन कितना है, तो 194 मिलीमीटर है। मैंने आप लोग को विंग स्पैन के बारे में भी बता दिया है, ओके। ये कितना है, मार्जिनली बड़ा है किससे, southern birdwing से, जिसका विंग स्पैन था वन नाइन्टी, वन नाइन्टी मिलीमीटर, ठीक है, 4 मिलीमीटर बड़ा है ये। इसके बाद हम लोग देख ले तो अर्लियर इससे पहले जो है इंडिया का लार्जेस्ट butterfly जो था वो 1932 में रिकॉर्ड किया गया था, किसके द्वारा, मैंने आप लोग को बता दिया ब्रिगेडियर इवांस के द्वारा। इसका जो नाम था वो था southern birdwing और साइंटिफिक नेम आप लोग देख लो Troides minos, which was then treated as a sub sub species of the common birdwing, okay. यहाँ पर ये जो था सब स्पीसी था common birdwing का।
तो आप लोगों को यहाँ पर ये याद रखना है कि पहले जो इससे पहले इंडिया का लार्जेस्ट butterfly क्या था, कब रिकॉर्ड किया गया था, 1932 में ब्रिगेडियर इवांस के द्वारा, और क्या था वो southern birdwing था। However, the specimen that Evans measured was unknown and no other butterfly measured as much as 190 millimeter that he recorded. The male goldwing, the golden birdwing, जो मेल है, golden birdwing का जो मेल है वो बहुत ही छोटा है, जो कि कितना है 106 मिलीमीटर। तो आप लोग को अच्छे से इस चीज़ में कंफ्यूज नहीं होता है होना है कि फीमेल बड़ा है कि मेल बड़ा है। तो मैंने आप लोग को बता दिया कि फीमेल बड़ा है और उसका विंग स्पैन 194 मिलीमीटर है। तो इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, बस यही इंपॉर्टेंट था, आप लोग को मैंने बता दिया जितना सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो I hope आप लोग को ये सारा चीज़ समझ में आ गया होगा और आप लोग इसे याद कर लोगे। अगर कोई भी चीज़ नहीं समझ में आया या फिर किसी भी तरह का क्वेश्चन आपके मन में है तो उसको ज़रूर कमेंट बॉक्स में डाल दें, मैं पक्का रिप्लाई करूंगा, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.